स्वागत है आपका all India anganwadi news channel में। दोस्तों आपको बता दूं, अगर आप सच्ची खबरें पाना चाहते हैं दोस्तों, आंगनबाड़ी की हो या अन्य कोई खबरें, तो दोस्तों यहां से चैनल को अपने सब्सक्राइब कर लें और अपनी नोटिफिकेशन बेल भी दोस्तों ऑन कर लें ताकि आपको हर अपडेट।
Preview.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का all India anganwadi news channel की सच्ची खबरों में। यहाँ पे आज कुछ अच्छी खबरें लेकर के मैं आया हूँ, जिन चीजों को आप देखने के बाद में आपको एहसास होगा कि सच में ये वीडियो बहुत अच्छा है। तो दोस्तों आज अभी से आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं और शेयर कर सकते हैं, क्योंकि खबरें यहाँ पे काफी अच्छी हैं। हमारे बाबूलाल मौर्य जी अभी कुछ दिन पहले इन्हीं के लिए अपने चैनल के जरिए आवाज उठाई जा रही थी और आज अपने भाई के लिए ये खुशियों भरा दिन जो है उसको देखते हुए उनको बधाइयां दी जा रही हैं। दरअसल यहाँ पे बाबूलाल मौर्य जी अध्यक्ष बने हैं और ये एक मई का दो हज़ार उन्नीस का अमर उजाला का जो न्यूज़पेपर है उसमें आपको ये देखने को मिला होगा उत्तर प्रदेश की खास बहनों के लिए। राजस्थान की जो बहनें हैं वो भी कहीं मत जाइए, देखते रहिए वीडियो को, आपके लिए भी इसमें बहुत अच्छी खबर लेकर के आया हूं। यहाँ पे पद व गोपनीयता की शपथ लेते पदाधिकारी ये अमर उजाला की तरफ से निकाला गया था और ये बाबूलाल मौर्य जी हैं। और अभी क्योंकि कुछ समय पहले इनको गलत तरीके से जब संगठन से निकाला जा रहा था, नोटिस दिए जा रहे थे, तो सभी बहनों ने, सभी ऑल इंडिया की बहनों ने भी सहयोग किया था भाई जी का और उनके साथ जो ये गलत हो रहा था उसका भी विरोध किया गया था। दरअसल आज अपने भाई ही बने हैं वहां के अध्यक्ष। तो आइए बताते हैं वाराणसी के। वाराणसी से हैं उत्तर उत्तर प्रदेश राज्य आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ द्वारा द्विवार्षिक चुनाव श्री रामचंद्र गुप्ता की देखरेख में हुआ। मंगलवार को जो पीडब्ल्यूडी भवन में हुए चुनाव में निर्विरोध बाबूलाल मौर्य जी को अध्यक्ष जो बनाया गया है। सबा परवीन को महामंत्री पद के लिए चयनित किया गया है और इसके पूर्व कार्यक्रम की मुख्य जो अतिथि बाल विकास विभाग की जिला कार्यक्रम अधिकारी मंजू वर्मा जी जो हैं, उन्होंने सभी आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों और सहायिकाओं को एकजुट रहने को कहा है। बहुत अच्छी बात है, क्योंकि यहाँ पे हम हमेशा बल देते हैं हम अपनी एकता को लेकर के। जब तक आप एकजुट नहीं है, एकता के साथ में नहीं बनेंगे, तब तक आप सरकारों को हिला नहीं सकते हैं। ये बात मेरी याद रखना। और जब भी धरने होते हैं तब उसमें भी एकता की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। जब तक हम सब मैदान में नहीं होंगे एक आवाज़ पर, तब तक कुछ नहीं हो सकता है। दरअसल इतनी ज़्यादा संख्या है हर राज्य में आंगनबाड़ी बहनों की। उत्तर प्रदेश में तो चार चार लाख हैं, फिर भी सोचिए जब धरना होता है वहां पे पचास हजार की संख्या लाना मुश्किल हो जाती है। क्यों? क्योंकि बहुत सी बहनें डर की वजह से, बहुत सी बहनें जागरूक नहीं है, इस वजह से नहीं निकलती। बहुत सी तो ये सोचती हैं कि जब बढ़ेगा तो हमारा भी बढ़ जाएगा। तो ये तमाम धारणाएं हैं, विचार हैं, इस वजह से एकता काफी खंडित होती है। मैं यही चाहता हूं आप सब लोग एक होकर के रहें, चैनल से बहनों को अपने अपने जोड़ें ताकि वो उस वीडियो देखेंगी, कुछ ना कुछ तो अच्छी बातें होंगी, समझ में आएगा, जागरूक होंगी धीरे धीरे। जब भी अपना अधिकार लेने का समय आएगा वो मैदान में एक साथ अपने भाई और बहनों के साथ में खड़ी होंगी। विशिष्ट अतिथि जो हैं शशिकांत श्रीवास्तव जी थे और उमेश बहादुर सिंह जी ने अपने विचार रखे थे। तो बहुत अच्छी लगी मुझे ये खबर, खास करके अपने भाई को देख करके। और वहां पे निर्विरोध चुने गए हैं, सबसे अच्छी बात तो ये है उनके विरोध में कोई खड़ा ही नहीं था। बहनें भी वहां पे पहुंची, आप देख रहे हैं।
तो भाई की जो इज्जत है वो बहनों वहाँ वाराणसी में आप लोग खुद ही जानते होंगे और वहाँ की बहनें भी जानती होंगी। तो ज़्यादा मुझे कुछ कहना नहीं है, मैं इतना जानता हूँ कि जो भी हुआ अच्छा हुआ और भाई को अपने चैनल के लिए अपनी तरफ से बधाई देता हूँ। और यहाँ पे ये जो लेटर और ये जो न्यूज निकली थी, दरअसल कल से मैंने दो वीडियो इसको लेकर के खास करके दिए। आप लोगों को क्या समझ में आता है, कैसे लगे, मुझे कमेंट जरूर करना, अपनी राय जरूर दिया करें, हर वीडियो में हर कमेंट पर राय दिया करें, जो भी आपको न्यूज में देता हूं उसके जरिए, जो अच्छा है बुरा है, या हो सकता है कि हम ही कुछ गलत सोच रहे हों, क्योंकि सरकार पर भरोसा तो किसी को नहीं रहा, हर कोई जानता है। अब जब तक हमारा तो यही कहना, जब तक सरकार देती नहीं है, पास नहीं होता है ये सब चीज़ें, तब तक हम कैसे भरोसा कर लें कि सरकार हमें जो है प्राइमरी टीचरों जैसा वेतन देगी, चालीस चालीस हजार दे देगी, कैसे दे देगी? क्योंकि जब वो पंद्रह सौ नहीं बढ़ा बढ़ाते मुश्किल से है, और वो भी कहीं प्रोत्साहन, कहीं इतना काम बढ़ा दिया जाता है, तब जाके ये सब कुछ होता है। तो कैसे करेंगे, देखते हैं भाई, जो लोक लेखा समिति ने जो रखा है, जो सिफारिशें रखी हैं खास करके, उन पर क्या हमारी सरकारें एक्शन लेंगी। तो अगर ऐसा हुआ तो हमारी बहनों को एक बहुत ही बड़ी उपलब्धि प्राप्त होगी। साथ ही राजस्थान सरकार की तरफ से ये लेटर आप देख रहे हैं, जो आपका निदेशालय समेकित बाल विकास सेवाएं जल जलपथ गांधीनगर जयपुर की तरफ से है। ये राजस्थान सरकार की तरफ से, खास करके राजस्थान की समस्त बहनों के लिए जयपुर से एक पांच दो हजार उन्नीस, यानी कि कल ही ये निर्गत हुआ, कल हमारे पास आ गया था। शाम की खबरों में आपने देखा काफी अन्य खबरें थी, ये सुबह की खबरों में मैं आपको दे रहा हूं। आदेश जो हुआ है वहां पे उसके बारे में बता दूं। प्रदेश में व्याप्त अत्यधिक गर्मी को दृष्टिगत रखते हुए राज्य के समस्त आंगनबाड़ी केंद्रों का समय, क्योंकि आपने देखा होगा अभी मैं लेटर लाया था कल, उसमें मैंने पूछा था कौन कौन ऐसे केंद्र हैं जहां पे बदलाव समय का देखने को मिला है, खासकर एक मई के दिन। मैं हकीकत जानना चाहता था और वहां पे बहुत सी बहनों की जानकारियां आई और मैं तबीयत खराब होने के वजह से मैं काफ़ी कमेंटें बहनों के नहीं पढ़ पाया, जो हमारे पास व्हाट्सएप पर भी लगे हैं और चैनल पर भी लगे हैं, उसके लिए माफ़ी चाहता हूं। आज समय मिलेगा मैं देख लूंगा, क्योंकि मैं ज़्यादा काम का प्रेशर नहीं बढ़ाना चाहता था और तबीयत सही नहीं थी। अब देखते हैं, आज देख लेंगे, समय मिल पाएगा। लेकिन मैं इतना जरूर जान रहा हूं कि यहाँ पे जो समय बदल दिया गया, आठ ए एम से बारह ए एम तक के स्थान पर जो समय था उसकी जगह पर अब क्या हो गया है आपका एक पाँच दो हज़ार उन्नीस। पहले तो आठ से बारह था, अब वहां पे बदल कर सात ए एम से जो है दस ए एम तक कर दिया गया है। सात ए एम से दस ए एम कर दिया गया। आप यहाँ पे अच्छे से देख सकती हैं और यहाँ पे साफ साफ लिखा है आंगनबाड़ी भवनों का, इससे ज्यादा नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं दिनांक एक पाँच दो हज़ार उन्नीस से प्रातः सात बजे से आपका दस बजे तक। तो समय आपको मैं दो बार नहीं चार बार बता रहा हूं। राजस्थान की जो बहनें हैं, आपके राजस्थान सरकार की तरफ से ही ये लेटर है और ये सही लेटर है। भरोसा आपको हो या ना हो, लेकिन धीरे धीरे हो जाएगा। जैसे ही आपके केंद्र के बदलाव के लिए आपकी चाहे सुपरवाइजर बहनें कहें या जानकारियां तो होती ही रहेंगी। खासकर ये लेटर है, भरोसा जिसको है वो समझेगा चीज़ों को। तो पहले आठ से बारह को समय के स्थान पर बदल करके सात से दस कर दिया गया है राजस्थान में। उत्तर प्रदेश में ये सात से दस नहीं है, ये लेटर सिर्फ राजस्थान के लिए, लेकिन वहां भी मैंने बताया था समय में बदलाव हुए हैं, हर जगह हुए हैं। आप लोग खुद बताएं आपके आपके केंद्र में समय में बदलाव कितने कितने हुए। बाकी लेटर जो आते रहेंगे आप लोगों तक हम पहुंचाते रहेंगे। और उल्लेखनीय है कि इसी अवधि में नाश्ता एवं गर्म पूरक पोषाहार सहित समस्त गतिविधियां नियमित रूप से संचालित की जाएं। यानी कि सात से दस, तीन घंटे, सात से दस, तो तीन घंटों में नाश्ता भी बच्चों को चाहिए, खाना भी चाहिए। अब इसी हिसाब से आप लोगों को सभी को वहाँ, वहाँ पे नियमित रूप से सेट करना होगा और बच्चों को खिलाना होगा। उक्त समय परिवर्तन जो दिनांक है वो तीस छः दो हज़ार उन्नीस तक प्रभावी रहेगा, यानी कि जून, छठा महीना आपका जून का होता है, तीस जून तक ये सब प्रभावी रहेगा, यानी कि सात से दस बजे तक का समय, तीन घंटे का मात्र खुलेगा केंद्र। ये आपका समय परिवर्तन तीस से छः, तीस तारीख, सॉरी माफ करना, तीस आपका जून यहाँ पे दिखाई दे रहा है और जुलाई से फिर कुछ बदल जाएगा आपका, इसीलिए यहाँ पे तीस छः तक के लिए प्रभावी रहेगा ऐसा आदेश है। और उसके उपरांत कार्य समय पूर्ववत रहेगा। साथ ही यह भी स्पष्ट है, यानी कि जून के बाद में जुलाई से आपका पहले की तरह सब कुछ हो जाएगा जैसे हमेशा चलता है। और साथ ही जो है यह भी स्पष्ट किया जाता है कि कार्मिकों यानी कि मानदेय कर्मियों के समय में किसी भी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। मानदेय कर्मी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता दस बजे और अपराह्न गृह संपर्क का कार्य करेंगी, ऐसा भी यहाँ पे कुछ नोटिस लिखा है, इसको एक बार और पढ़ लीजिए। उक्त समय परिवर्तन तीस छह दो हज़ार उन्नीस तक प्रभावी रहेगा, उसके उपरांत कार्य का समस्त पूर्ववत रहेगा, यानी कि ये तो सही है। साथ ही यह भी स्पष्ट किया जाता है, क्या अब इसको आप समझ लीजिए कि कर्मियों जो हैं, मानदेय कर्मियों जो आपकी हमारी आंगनबाड़ी बहनें को मान लीजिए के समय में जो किसी भी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं किया गया है, उनके समय में बताया जा रहा कोई परिवर्तन नहीं किया जा किया गया। और मानदेय कर्मी जो हैं यानी कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ता दस बजे अपराह्न और तक जो है गृह संपर्क का कार्य करेंगे, यानी कि सरकारें काम कराती रहेंगी और दस बजे तक जो है गृह भ्रमण का गृह उपरांत वगैरह का कार्यक्रम भी वो संपर्क का कार्य करेंगी। ऐसी चीज़ें यहाँ पे और भी दी हैं। समेकित बाल विकास सेवाएं हैं राजस्थान जयपुर की तरफ से, और इसमें काफ़ी कुछ लिखा जैसे प्रशासन सचिव माननीय मुख्यमंत्री महोदय और सभी के लिए यहाँ पे खासकर सूचनार्थ और आवश्यक कार्रवाई हेतु प्रेषित के लिए बिंदु डाले जाते हैं, वो भी यहाँ पे पड़े हुए हैं। और ये खासकर वहाँ की बहनों के लिए समय में परिवर्तन को लेकर के खास करके लिए ये लेटर था जिसमें लिखा है आंगनबाड़ी केंद्रों का समय जो इतने से स्थान से बदल करके इतना किया जाता है। यहाँ से यहाँ तक आप देख सकते हैं। और साथ ही आपको बता दूं एक और लेटर लगा है 30 अप्रैल 2019 का, उत्तर प्रदेश की तरफ से, लखनऊ की तरफ से। यहाँ लिखा है विभाग के अंतर्गत संचालित योजनाओं को डीबीटी मोड के द्वारा संचालन के संबंध में ये लेटर है। यहाँ पे क्या लिखा है और भी देख लीजिए। यहाँ पे बताया जा रहा है कि दिनांक जो 25 अप्रैल 2019 यानी कि अभी 25 अप्रैल का संदर्भ ग्रहण करें, जिसके क्रम में लाभार्थियों के डाटा आधार नंबर जो एमआईएस और डैश आर आर एस पोर्टल पर फीड किया जा रहे हैं, तथा जिन लाभार्थियों के आधार कार्ड नहीं बने हैं उनका शत प्रतिशत सत्यापन मातृ समिति के अध्यक्ष, ग्राम प्रधान, आंगनबाड़ी कार्यकर्ती एवं मुख्य सेविका से कराते हुए प्राप्त जो है सत्यापित सूची के कम से कम 25 प्रतिशत लाभार्थियों का भौतिक सत्यापन बाल विकास परियोजना अधिकारी द्वारा 10 प्रतिशत का स्थलीय सत्यापन जिला कार्यक्रम अधिकारी द्वारा किया जाता है और उक्त सत्यापन का प्रमाण पत्र जो अंकित करते हुए संलग्न प्रारूप जो पूर्व में भी प्रेषित किया गया है और पर जो है मांग पत्र यानी कि लाभार्थियों की सत्यापित सूची सहित दिनांक 10/5/2019 यानी कि 10/5/2019 10 मई तक है प्रारूप जो संख्या 1 व 2 पर यानी कि यहाँ इस जो मेल वगैरह है पर उपलब्ध कराए जाने के निर्देश दिए गए हैं। तो इसके बारे में भी लिखा है, मेल दरअसल है एस एन पी और S U double P L Y U P और करके है one at the rate Gmail dot com पर है। और साथ ही आपको बता दूं ये लेटर भी आपको मैं अपने फेसबुक पेज ऑल इंडिया का जो फेसबुक पेज है वहाँ भी डाल दूंगा और हो सकेगा तो अपने कम्युनिटी में भी पोस्ट कर दूंगा। उक्त के क्रम में आपको निर्देशित किया जाता है कि पूर्व में प्रेषित निर्धारित जो प्रारूप थे 1 व 2 जो अंकित जो सॉरी आंशिक संशोधन किया गया उसमें संशोधन प्रारूप संलग्न कर प्रेषित तथा सूचनाएं संशोधित भी की गई हैं, उन चीज़ों को लेकर के प्रमाणन किया जाएगा और सत्यापन सूची को लाभार्थी हैं जो जो लाभार्थी हैं वह एम आई एस और आर आर एस पोर्टल पर फीड किए जाने किए गए लाभार्थियों की सम्मिलित नहीं है, ऐसा सब कुछ यहाँ पे लिखा है। ये लेटर बहुत अच्छा है और निदेशक है अनिल कुमार मिश्र जी, उनकी तरफ से जारी है। मैं आप लोगों को ये लेटर अपने चैनल के माध्यम पर डाल दूंगा ताकि आप लोग इसको अच्छे से पढ़ पाएँ और चाहे 4 बार पढ़ें या 10 बार पढ़ें तो ज़्यादा अच्छा होगा। और ख़ास करके एक और हमारे पास ये लेटर था, ये था आपका 1/5/2019, यानी कि ये कल का ही ये भी निकाला गया निर्वाचन आयोग की तरफ से, जिला कार्यक्रम अधिकारी की सॉरी तरफ से, निर्वाचन वगैरह के लिए ही महत्वपूर्ण है और इसमें कोई शक नहीं। गोंडा की तरफ से है उत्तर प्रदेश में, वहां पे ये क्या बताया जा रहा है जो 23/4/2019 की तिथि निर्धारित करते हुए निर्देशित किया गया है, यानी कि 22/4/19 से 23 कोई आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और बूथ लेवल ऑफिसर यानी कि blo में कार्यरत है उन्हें किसी भी हालत में दिव्यांग मित्र या सहायक ना बनाया जाए, ऐसा बताया जा रहा है। तो इसमें लिखा है अधोहस्ताक्षरी को व्यक्तिगत मोबाइल नंबर पर परियोजना झंझरी तथा शहर की आंगनबाड़ियों द्वारा पूछा जा रहा है कि वह एक साथ बूथ लेवल ऑफिसर यानी कि blo तथा दिव्यांग मित्र यानी कि सहायक की ड्यूटी कैसे करें, जबकि blo के पास नियमित रूप से कार्य की अधिकता है तथा वह नियमित रूप से कार्य कर रही हैं। अतः आप सभी को अंतिम रूप से निर्देशित किया जाता है कि जो भी आंगनबाड़ी बूथ लेवल ऑफिसर मतदेय स्थल पर भारत निर्वाचन आयोग के अनुसार जिला कार्यक्रम अधिकारी महोदय के निर्देश पर बूथ लेवल ऑफिसर blo का कार्य पूर्व से कर रही हैं, उन्हें किसी भी कार्य का दिव्यांग मित्र अथवा जो है सहायक की ड्यूटी प्राप्त ना कराई जाए। वे केवल blo का कार्य ही करेंगी तथा उक्त बूथ पर अन्य आंगनबाड़ी सहायिकाओं को दिव्यांग मित्र तथा सहायक के रूप में नियुक्त किया जा सकता है। यानी कि जो blo का कार्य कर रही हैं उनको ये सहायक मित्र वगैरह और दिव्यांग मित्र वगैरह, इस ये का काम जो है अन्य काम नहीं कराए जाएंगे, उनको सिर्फ और सिर्फ blo का कार्य ही खुद ही इतना ज़्यादा है, वही बहुत महत्वपूर्ण है। तो ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा और इसमें कई लेटर मैंने आपको दिखाए और खासकर कैसे लगी, क्योंकि ये सच्ची खबरें हैं। यहाँ पे मैं हमेशा प्रयास करता हूँ अपनी बहनों के लिए बेहतर से बेहतर चीज़ देने के लिए और उनकी आवाज़ को भी सरकार तक उठाने के लिए। फिर हमारे चाहे यूनियन के भाई लोग हों, उनके साथ में कभी कुछ होता है तो all India anganwadi चैनल उनके साथ में खड़ा होता है, क्योंकि हमें पता है हमें जितनी एकता होगी हम लोग सरकारों से उतनी मजबूती से लड़ पाएंगे, भ्रष्टाचारी से उतनी मजबूती से लड़ पाएंगे और बहनों के लिए अपना कुछ अच्छा प्रयास भी कर पाएंगे। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। उम्मीद करता हूं आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करेंगे और अपनी बहनों को चैनल के माध्यम से जरूर जोड़ेंगे। धन्यवाद।